नमस्कार, आप देख रहे हैं News11 Bharat digital. मैं हूं अभिषेक सिन्हा आपके साथ। इस वक्त की जो सबसे बड़ी खबर है, सनसनीखेज कहूं, चौंकाने वाला खबर कहूं, चौंकाने वाली खबर कहूं, या फिर आपको बताऊं कि सच्चाई क्या है। दरअसल सच्चाई यह है कि एक व्यक्ति, एक राजनेता जो कहीं कभी राज्य के Jharkhand के मुख्यमंत्री रहे थे, जो आज पूर्व मुख्यमंत्री की हैसियत रखते हैं, उनकी जासूसी करवाई जा रही है और उनकी जासूसी सब इंस्पेक्टर रैंक के अधिकारी कर रहे हैं, एसआई रैंक के अधिकारी कर रहे हैं और ये लोग स्पेशल ब्रांच के पदाधिकारी बताए जा रहे हैं। ये हम नहीं कर रहे हैं, ये भाजपा का आरोप है, बीजेपी का आरोप है। चुनाव सह प्रभारी हिमंता बिस्वा शर्मा असम के सीएम भी हैं और भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी ने बाकायदा प्रेस कॉन्फ्रेंस कर कर खुलासा कर दिया है कि चंपाई सोरेन का इतिहास टटोला जा रहा था। चंपाई सोरेन के पीछे जासूस लगाए गए थे, चंपाई सोरेन के पीछे दो दो जासूस थे। 007 जेम्स बॉन्ड की याद दिला देंगे आपको, क्योंकि फ्लाइट से उतरे, उसी फ्लाइट पर गए जिस फ्लाइट से चंपाई सोरेन दिल्ली गए, उसी होटल ताज पैलेस में ठहरे जहां चंपाई सोरेन ठहरे। 5 स्टार होटल है। सब इंस्पेक्टर रैंक के अधिकारियों का वेतन कितना होगा, 5 स्टार होटल में कैसे रुके होंगे, कैसे खाना खा रहे होंगे, कैसे रह रहे होंगे, ये जानना दिलचस्प हो गया है। भाजपा ने गंभीर आरोप लगा दिए हैं Jharkhand सरकार पर और Jharkhand पुलिस पर। स्पेशल ब्रांच के दो अधिकारियों ने चंपाई सोरेन की रेकी की, उनका पीछा किया, उनकी जासूसी की। लेकिन जो सबसे चौंकाने वाला मामला है कि हिमंता बिस्वा शर्मा ने यह कहा कि वो दोनों स्पेशल ब्रांच के पदाधिकारी, सब इंस्पेक्टर रैंक के जो पदाधिकारी हैं, वो उसी फ्लोर पर ठहरे थे जिस फ्लोर पर चंपाई सोरेन ठहरे थे, उस 5 स्टार होटल में, ताज पैलेस में। और उन दोनों पदाधिकारियों के कमरे में एक महिला भी गई थी, महिला भी जाती आती रही। ये महिला कौन है, कौन है ये रहस्यमय महिला? क्या चंपाई सोरेन और या उनके बेटे बाबूलाल सोरेन को फंसाने के लिए हनीट्रैप की साजिश रची जा रही थी? ये सिर्फ जासूसी थी या फिर चंपाई सोरेन या उनके बेटे बाबूलाल सोरेन को किसी तरीके से नुकसान पहुंचाया जा सकता था? मामला जब संज्ञान में आया तो दोनों पदाधिकारियों को पकड़कर दिल्ली के चाणक्यपुरी थाने में दे दिया गया। चाणक्यपुरी थाने में जब दोनों ने बताया कि वो स्पेशल ब्रांच के सब इंस्पेक्टर हैं, तो पुलिस पदाधिकारियों के भी होश उड़ गए कि आखिर Jharkhand स्पेशल ब्रांच के दो सब इंस्पेक्टर यहां दिल्ली में क्या कर रहे हैं। तब उन्होंने बताया कि संवैधानिक पद पर बैठे किसी व्यक्ति ने उन्हें टास्क दिया था, चंपाई सोरेन के जासूसी का टास्क। ये बातें हिमंता बिस्वा शर्मा ने कही हैं और जब ये बातें चाणक्यपुरी पुलिस स्टेशन के दस्तावेजों में दर्ज हो दर्ज हो जाएंगी तो ये बातें तो निकल कर आज या कल सामने आएंगी। कोर्ट में जाना ही है इन बातों को कि आखिर पूर्व मुख्यमंत्री की जासूसी किसके कहने पर और कौन कर रहा था, क्या क्या योजनाएं थी। लेकिन एक महिला का वहां जाना एक बड़े सवाल खड़े कर रहा है। काफी उम्र दराज और अनुभवी नेता है चम्पाई सोरेन, गुरुजी के संघर्ष के साथी हैं चम्पाई सोरेन। अगर चम्पाई सोरेन वहां मौजूद थे, उनके बेटे हैं बाबूलाल सोरेन जो युवा हैं, ये माना जा सकता है कि बाबूलाल सोरेन को हनीट्रैप में फंसाने की साजिश रची जा रही थी। लेकिन इतना तो ख्याल रखना चाहिए था कि चम्पाई सोरेन राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री रहे हैं। चम्पाई सोरेन ने पिछले 10 दिनों में जिस तरीके से अपनी व्यथा, अपनी पीड़ा जनता के सामने रखी है, उन्होंने कुछ छुपाया नहीं। उन्होंने साफ कर दिया है कि किस तरीके से उनको हटाया गया, क्या क्या घटनाएं उनके साथ घटित हुई। और उसके बाद उन्होंने जब बीजेपी का दामन थामने की बात कही, यह भी उन्होंने लिखा। साथ ही साथ बांग्लादेशी घुसपैठ का कल ही उन्होंने खुलासा किया था ट्वीट कर कर कि बांग्लादेशी घुसपैठ हो रहा है संथाल में, जिसको लेकर केवल भाजपा गंभीर दिख रही है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और अमित शाह गृह मंत्री गंभीर दिखाई दे रहे हैं, इसीलिए वो भाजपा ज्वाइन करना चाहते हैं। उसके बाद इस तरीके की बातें जब खबरें सामने आती हैं कि उनकी रेकी की जा रही थी, उनकी जासूसी की जा रही थी, तो सवाल यह खड़ा हो जाता है कि ये दोनों लोग जो है, सब इंस्पेक्टर रैंक के जो दोनों पदाधिकारी हैं, ये केवल उनकी जासूसी कर रहे थे या किसी तरीके के नुकसान पहुंचाने की भी योजना थी? क्योंकि महिला का आना वहां पर रहस्यमय सवाल खड़े कर गया है कि आखिर इस महिला को, ये महिला कौन है, किसने बुलाया, किस लिए ये वहां गई और योजना में और क्या क्या जोड़ा गया है, किसने संवैधानिक पद पर बैठकर स्पेशल ब्रांच के पदाधिकारियों को राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री की जासूसी करने का टास्क सौंप दिया। लेकिन भाजपा ने इसे पूरे आक्रामक तेवर से लिया है, यह साफ कर दिया है कि राज्य की जनता एक पूर्व सीएम, उम्र दराज अनुभवी सीएम जो 40 साल तक आंदोलनकारी की भूमिका में Jharkhand में जमा रहा, Jharkhand में आंदोलन करता रहा, लोगों को, जरूरतमंदों की लड़ाई लड़ता रहा, उनको बदनाम करने की या उनकी जासूसी करने की जरूरत क्यों आन पड़ी उस संवैधानिक पद पर बैठे व्यक्ति और उस पदाधिकारी को जिसने मिलकर इस तरीके की प्लानिंग रची, यह जानना अब जरूरी हो जाएगा न्यायालय के लिए भी, क्योंकि मामला आज नहीं तो कल न्यायालय के पास भी जाएगा ही। चाणक्यपुरी की पुलिस मामले की जांच करेगी या केंद्रीय जांच एजेंसियां जांच करेंगी, यह देखना दिलचस्प होगा, क्योंकि यह जासूसी का आरोप Jharkhand के लिए कोई नया भी नहीं है। जासूसी का आरोप पहले भी लगा है और इस बार जो लगा है वो पूर्व मुख्यमंत्री के ऊपर लग गया है। तो मामला गंभीर है। बने रहिए News11 Bharat digital के साथ, देखते रहिए News11 Bharat. मुझे दीजिए इजाजत, नमस्कार।
Like and share videos, subscribe करें हमारा चैनल और प्रेस करें बेल आइकॉन। News11 Bharat, सच है तो दिखेगा।